सब्सक्राइब कीजिए टोटल हिंदी टेकनिकल को इलेक्टिकल और एलेक्ट्रोनिक्स के चोटे-चोटे एक्सपेरिमेंट और कंपोनेंट की जानकारी के लिए वो भी हिंदी में और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन को दवाएं दोस्तो नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हमारा मेन उद्देश है वोल्टेज को कम करना तो दोस्तो वोल्टेज को आप बिना ट्रांसफार्मर के किन-किन कंपोनेंट से कम कर सकते हैं चोटे-चोटे एक्सपेरिमेंट में यूज करने के लिए तो दोस्तो आज का वीडियो के लिए मैं यूज़ करता हूँ तो ये हमें चाहिए दूसरा फिर हमें एक चोड़ा सा ओल्फ चाहिए दुस्तों इसका मेरे पास होलडर नहीं था तो मैंने इसमें अच्छा व இர को गनेक्ट कर दिया है तो ये हमारें पास जो लेम्प है और दोस्तों एक extra wire चाहिए तो दोस्तों यही वह component है जो voltage को कम करेगा तो आईए अब इसमें चेक करते हैं कि यह कैसे काम करता है दोस्तों उससे पहले मैं बताना जाओंगा कि AC हमारे यहां कितना आ रहा है यह main board से मैंने connect किया हुआ है तो यहां पर AC supply है है तो आईए वी से मल्टी मिल्टर से चेक कर लेते हैं कि कितनी हमारे यहां voltage आ रहा है यह मैंने 750 वोल्ट पर connect कर दिया अब देखिए 200 वोल्ट हमारे यहां पर आ रहा है तो दोस्तों अब मैं connector यानि मैं capacitor को connect करने वाला हूं तो यह रहा capacitor यह इसमें दोस्तों मैंने extra wire को जोड़ दिया ताकि lead में आराम से हम connect कर पाएं इसको तो देखिए मैं connect करने वाला हूं इसको बहुत safely तरीके से आप use करेंगे यह मैंने लगा दिया और एक wire को हम direct use करेंगे तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा 200 वोल्ट यहां पर आ रहा था अब देखते हैं capacitor कितनी वोल्ट बाद में निकालता है तो पहले आप एक पिन यहां पर लगाईए और एक पिन यहां पर लगाईए तो यह total वोल्ट हो गया एक यहां पर लगाई आपने और एक यहां से यहां पर लगाई तो यह total वोल्ट है अब capacitor के बाद जो निकलेगा वो वोल्ट देखते हैं यह देखिए आपने यह गटता जा रहा है गटता जा रहा है तो यह 12 वोल्ट पे 10 वोल्ट यह 10 वोल्ट पे रुख गया तो यानि 200 वोल्ट को कापेसिटर ने 10 वोल्ट में कनवर्ट कर दिया तो दोस्तों आई अब लैंप चेक करते हैं बड़े वाला जलता है यह चोटे वाला दोस्तों यह हमारे पास बड़ा लैंप है तो इसे में एसी से हम पहले जलाएंगे यह हमारा फुली 200 वोल्ट पे हम कनेक्ट कर रहे है ुआ ुआ फिए यहां पे लैंप जल रहा है अब क्यापएसिटर के आउट्पुट्से देखतें कितने जलेगा लेंप यहां पर आप देखें हैं पे लैंप जल ही नहीं रहा है यानि यह ऑनी सो वाट का लैंप है 200 वोल्ट या 500 वोल्ट पे जलता रहा है तो जो हमारी आउटपूट निकल ली कापैसेटर के बाद वह 10 वोल्ट है तो 10 वोल्ट पर यह नहीं चल रहा है अब हम छोटे लैंप को टेस्ट करते हैं दे रहा हमारा चोटा लैंप इसे मैंने वायर से कनेक्ट किया हुआ क्योंकि इसका मेरे पास ओल्डर नहीं है तो चलिए दोस्तो इसका भी सेम तरीगा रहेगा एक आप डिरेक्ट लगाई है यहां पर वायर और एक आप कैपेसिटर के बाद वायर को चेक करेंगे यह देखिए दोस्तो कितना कम जला है यह लैंप यह आप देख सकते हैं यानि कैपेसिटर के बाद जो वopes निकल रहा है वो 10 वोल्च निकल रहा है और डिरेक्ट जो हमारी सपलाई आ रही है वो 400 वोल्ट आ रहा है तो इस तरह से आप अपने घर पे वोल्डेज कम करने के लिए इस capacitor का यूज़ कर सकते हैं यह बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा लेकिन दोस्तों मैं पहले बता दू कि एक secure तरीका नहीं है इसको तरीकों को आप जबी यूज़ करें जब आपके पास transformer ना हो या कोई और तरीका ना हो यह एक better practical है आप इसको यूज़ कर सकते हैं लेकिन इसको आप तभी यूज़ करें जब आपके अपास दूसरा option ना हो और इसको safely तरीके से आप यूज़ करें दोस्तों तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अ करें दोस्तों नमस्कार मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद